ते टेक्वी चनल को सब्सक्राइब कीचिए और बेल आइकन को दबाएए ताकि आप देख सके लेटास टेक्नोलोजी अपडेट्स सबसे पहले तो गाइस फैनली शाओमी ने लांच कर दिया है इंडिया में अपना रैड्मी नोड 6 प्रो तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रही है आज मैं आपसे बात करने वाला हूं इसी नए रैड्मी नोड 6 प्रो के बार में आपको बताऊंगा इसकी में किये गए है इसमें तो दोस्तों जो सबसे पहली चीज में को इस फोन में पसंद आई है वह दोस्तों कि शाओमी ने इसमें दे दिया है क्विक चार्जिंग का सपोर्ट हाला कि आपको बॉक्स कॉंटेंट में तो नॉर्मल चार्जर ही मिलेगा लेकिन आप एक फास्ट चा तो दोस्तों यह काफी अच्छी बात लगी में को शाओमी की की चलो फास्ट चार्जिंग भी देने लगा है शाओमी अभी इस प्राइज रेंज में बस या दोस्तों एक कमी रह गई की टाइप सी पोर्ट अगर यह दे दे देते इस प्राइज में इस फोन में तो यार नहीं मिलेगा इसके साथ फुल एच्टी प्लस डिस्प्ले मिलती है और अब रेड्मी नोट फाइब प्रो में आपको नहीं देखने को मिलती थी लेकिन इस वाइल में आपको नाच भी देखने को मिलेगी एक काफी अच्छी सी नाच होगी उसके अंदर आपको कोई और च जाएगी हाला कि आपको इसमें वाटर ड्रॉप नॉच नहीं मिलेगी जैसकि हम को रियल में टू प्रो में देखने को मिलती है लेकिन चलो ठीक है और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके रियर कैमरा तो रियर कैमरा भी इसका 16 प्लस 5 मेगपिक्सल का है और शोमी कहता है कि पहले हम सोनी का कैमरा यूज करते थे लेकिन अब हम सैमसंग का कैमरा यूज करते हैं और दोस्तों फॉन देखने में टिपिकल शाओमी टाइप है ड्मी नोट 5 प्रो की तरह है एकदम सेम अगर आपने ड्मी नोट 5 देखा है तो आप समझ लीजे कि ये बिलकुल सेम है बस सोड़ से size बड़ा होगा इसका और आपको पीछे fingerprint sensor मिल जाएगा face unlock को इसमें मिल जाएगा दोस्तों ज्यादा कुछ changes नहीं किये है इसमें Xiaomi Nair Redmi Note 5 Pro से बैक में आपको मिल जाती है दोस्तों metal design metal finish है पूरी body में और hybrid sim slot tray मिलता है दोस्तों आपको इसमे मतलब dedicated sim slot tray नहीं मिलता है लेकिन यार इंडिया में अगर आप phone launch कर रहे हो तो फिर dedicated sim slot tray देना चाहिए क्योंकि most of the Indian users use करते हैं दो sim dedicated sim slot tray में ऐसा होता है दोस्तों कि आप 2 sim औ 1 SD card को आप एक साथ यूज नहीं कर सकते हो या तो आप 2 sim लगा सकते हो या फिर 1 sim 1 SD card मतलब आप इन तीनों का मज़ा नहीं ले सकते हैं आपको इन तीनों में से किसी एक चीज़ की कुरबानी तो देनी पड़ेगी इस phone में और दोस्तों बात कर लेते हैं इसके processor की इसका processor ह का Qualcomm Snapdragon 636 हां दोस्तों यह processor बिल्कुल सेम है Redmi Note 5 Pro की तरह यह थोड़ी सी disappointed बात है Xiaomi की कि उन्होंने Snapdragon 636 ही सेम कॉपी कर दिया है Redmi Note 6 Pro में हाला कि इसका जो main competitor है इस टाइम पर Realme 2 Pro में आपको मिलता है Qualcomm का Snapdragon 660 और काफी जल्द Realme U1 भी लाउंच कर देवाला है जिसमें होगा Mir अटक का Helio P70 जो की 660 से भी बहतर performance देखा तो यार मतलब Snapdragon 636 कहां फिर उसके सामने डिक पाएगा और यार दोस्तों कुछ ज्यादा specifications बताने को नहीं है इस फोन की क्यूंकि almost almost Xiaomi ने Redmi Note 5 Pro की तरह ही चेप दिया इस फोन को बस जो दो-चार features थे वो मैंने आपको बता दिये ज यह बात इस mobile में अच्छी नहीं लगी बाकी चलो सब कुछ ठीक है इस mobile में बस इसका यार प्रोसेसर पे शामी बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा है और दुसी सरह इसके competition में जो Realme है उनका processor काफी ज्यादा बहतरीन होता है उन्होंने अपने Realme One में भी MediaTek का Helio P60 दिया हा अब Realme 2 Pro में उन्होंने 660 दे दिया Snapdragon का और Realme U1 में वो देने वाले है MediaTek का P70 तो यार मतलब अगर performance नहीं होगी तो आप मतलब gaming वगएरा कुछ नहीं कर पाओगे इतने अच्छे से Redmi Note 5 Pro में इन्होंने 636 को यूज़ किया और उस वक्त या लेटस प्रोसेसर था ये तो काफी अच्छा response दिया इसको लोगों काफी ज्यादा इसको appreciate किया इस mobile को पूरी एक साल तक ये 12-18 रुपई की रेंज में नंबर वन रहा लेकिन अभी recently Realme 2 Pro ने इसको बीट कर दिया है और Realme 2 Pro ही Redmi Note 5 Pro से बहतरीन है लेकिन अब यार Xiaomi Redmi Note 6 Pro लांच कर रहा है इंडिया में और वह भी मतलब सेम प्रोसेसर के साथ तो यार ये थोड़ी सी disappointment की बात है at least आपको इसमे Snapdragon 660 देना चाहिए था तो मैं आपको इसको recommend कर सकता था लेकिन यार मैं अब इसको recommend नहीं करता तो और दोस्तो इस phone की price में आपको बता रहता हूं जो कि चलो Xiaomi ने इस phone की price कम कर दी है और दोस्तो इस phone की price है 13,990 रुपीज फर्स्ट वेरेंट की और दूसरा variant है 15,999 रुपीज का तो यार ये चलो अच्छी बात है कि Xiaomi ने इसमे cost cutting कर दी है मतलब price थोड़ी कम कर दी है ल ने तो आज तक इंडिया में तहल का ही मचाया हुआ है लेकिन यार इस मेरे को लगता है Redmi Note 6 Pro इस बार वो काम नहीं कर पाएगा क्योंकि इनके competition में Realme काफी तगड़ phone launch कर रहा है काफी तगड़ specifications के साथ बाकी दोस्तों मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि ये phone बेकार है ये phone value for money नहीं है ये काफी बढ़िया phone है काफी अच्छा package हो सकता है आपके लिए और दोस्तों मेरा recommendation तो यह है कि अगर आपको quick charging और अच्छा camera चाहिए तभी आप Redmi Note 6 Pro लेना नहीं तो अगर आपको ये इतना important नहीं है तो आप फिर Realme का true pro भी लेचकते हो लेकिन यार कुछी subscribe कीजिए और अपने दोस्ते के साथ share कीजिए अगर वो एक निया phone लेने वाले हैं तो उन्हें कहिए कि रुक चाहिए क्यूंकि Realme का U1 काफी बहतरीन package होने वाला है दोस्तों 12-20,000 रुपाई की range में चिल दन दोस्तों ठेक क्यार गुडबाय जय हिंद वंदे मातरम